विष्णु भगवान हिंदू धर्म के प्रमुख देवताओं में से एक है और उन्हें उनकी दिव्य नींद के लिए जाना जाता है, जिसे ब्रह्मांड के संतुलन को बनाए रखने के लिए आवश्यक माना जाता है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार विष्णु भगवान सृष्टि और विनाश के चक्रों के बीच दूधिया सागर में ब्रह्मांडीय सर्प अनंत शेष पर सोते हैं, जो उनके बिस्तर के रूप में कार्य करता है। विष्णु भगवान की दिव्य निद्रा उनके चरित्र का एक महत्वपूर्ण पहलू है और उन्हें उनकी शक्ति और सर्वशक्तिमत्ता के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि अपनी नींद के दौरान विष्णु भगवान ब्रह्मांड और इसके निवासियों के सपने देखते हैं और उनके सपने सृजन और विनाश के रूप में प्रकट होते हैं। इसके अलावा विष्णु भगवान की नींद को भौतिक जगत की नश्वरता और क्षणभंगुरता की याद के रूप में भी देखा जाता है। ये जन्म और मृत्यु के चक्र का एक रूपक है जो सभी जीवन को नियंत्रित करता है और एक अनुस्मारक के रूप में कार्य करता है कि ब्रह्मांड में सब कुछ अस्थायी है और परिवर्तन के अधीन है। इसके अलावा विष्णु भगवान की दिव्य नींद भी योग और ध्यान की अवधारणा से जुड़ी हुई है। हिंदू धर्म में योग को परमात्मा के साथ मिलन के साधन के रूप में देखा जाता है और ध्यान का अभ्यास इस प्रक्रिया का एक अनिवार्य घटक है। विष्णु भगवान की नींद को गहन ध्यान की स्थिति के रूप में देखा जाता है, जहां मन पूरी तरह से शांत और शांत होता है। इसके अलावा विष्णु भगवान की दिव्य नींद का दैनिक जीवन में व्यवहारिक अनुप्रयोग भी माना जाता है। इसे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए आराम और विश्राम के महत्व की याद दिलाने के रूप में देखा जाता है। जैसे विष्णु भगवान को ब्रह्मांड के संतुलन को बनाए रखने के लिए अपनी दिव्य नींद की आवश्यकता होती है, वैसे ही हमें भी अपने व्यस्त जीवन में आराम और विश्राम को प्राथमिकता देने की आवश्यकता है ताकि हम अपना संतुलन और स्वास्थ्य बनाए रख सकें। इसके अलावा विष्णु भगवान की दिव्य नींद भी परमात्मा में समर्पण और विश्वास की अवधारणा से जुड़ी है। ऐसा माना जाता है कि अपनी नींद के दौरान विष्णु भगवान पूरी तरह से असुरक्षित हैं और सुरक्षा के लिए ब्रह्मांडीय सर्प अनंत शेष पर निर्भर हैं। ये परमात्मा के प्रति समर्पण और उसके संरक्षण और मार्गदर्शन में विश्वास करने के महत्व का एक रूपक है। अंत में विष्णु भगवान की दिव्य नींद उनकी शक्ति, सर्वशक्तिमानता और भौतिक जगत की नश्वरता का प्रतीक है। ये योग, ध्यान, विश्राम, समर्पण और परमात्मा में विश्वास की अवधारणाओं से जुड़ा है। विष्णु भगवान की दिव्य नींद हमारे जीवन में संतुलन और कल्याण बनाए रखने के महत्व और सभी चीजों की परम अस्थिरता और क्षणभंगुरता की याद दिलाती है।